सो हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel North Indian food with Indu में। तो आज मैं बनाने वाली हूँ एक सिंपल सी सब्जी की recipe जो बनाने में बहुत ही आसान और खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होती है। क्योंकि आज मैं बनाऊँगी बीन्स और आलू की मसालेदार सब्ज़ी। चलिए फिर बिना किसी देरी किए हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हुए हैं बीन्स और आलू। इन्हें मैंने अच्छे से धोकर छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया हुआ है। तो अब चलिए फ्रेंड्स, इस सब्ज़ी को बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ तीन से चार चम्मच सरसों का तेल लिया हुआ है। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा। दो साबुत लाल मिर्च को मैंने यहाँ पर तोड़कर डाल दिया हुआ है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा लहसुन। सर्दियों का सीज़न है, हरा लहसुन आसानी से मार्केट में मिल जाता है, तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को यहाँ मैंने बीच में से फाड़ लिया हुआ है। तो अब हम इस तड़के को चलाते हुए एक मिनट के लिए हम भून लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग। अब तड़के को फ्राई करने के बाद इसमें हम डाल देंगे कटे हुए आलू और बीन्स को हम बाद में डालेंगे। पहले इन आलूओं को हम पाँच से छः मिनट के लिए ऐसे ही पका लेंगे। हम इन आलूओं को तब तक पकाएँगे जब तक ये फिफ्टी परसेंट पक ना जाए। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि आलू फिफ्टी परसेंट पक चुकी है और इनका कलर भी चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए बीन्स। अब बीन्स को डालने के बाद हम डालेंगे इसमें कुछ मसाले। तो अब हम यहाँ डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर और अब साथ में डाल देंगे आधा चम्मच आमचूर पाउडर और अब आखिर में डाल देंगे स्वादानुसार नमक। अब इन सभी मसालों को हम सब्जी में कर लेंगे अच्छे से मिक्स। मसालों को मिक्स करने के बाद मैं यहाँ डाल दूँगी साइड से थोड़ा-थोड़ा सा पानी। पानी डालने से हमारी सब्ज़ी बिल्कुल भी नहीं जलेगी और इससे जो स्टीम बनेगी उसके कारण हमारी सब्ज़ी अच्छे से पकेगी। ढक करके पंद्रह से बीस मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाएंगे। तो लगभग हमारे पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। अब सब्ज़ी को खोलकर एक बार हम चला लेंगे अच्छे से इसे। हम इसे हल्के हाथों से ही चलाएंगे जिससे कि आलू और बीन्स आपस में टूटे ना। तो हमारी आलू बीन्स की सब्ज़ी तैयार है। अब हम इसमें लास्ट में डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
धनिया को डालकर हम हल्के हाथों से इसे अच्छे से कर देंगे मिक्स। तो देखने में लग रही है ना आलू बीन्स की मज़ेदार टेस्टी सब्ज़ी। तो अब हम गैस को कर देंगे बंद और सर्व करेंगे गर्मा गर्म आलू बीन्स की सब्ज़ी। तो ये सब्ज़ी बनाने में बहुत ही सिंपल है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। सो thanks for watching. मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।